नमस्कार, प्रणाम, स्वागत है आपका प्यारे से चैनल Techby SP में। बिहार के संविदा कर्मचारियों को दशहरा का बहुत बड़ा तोहफा मिल चुका है बिहार के मुख्यमंत्री माननीय नीतीश कुमार जी के द्वारा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरा छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे अभी तक नए हैं तो चैनल को लाइक कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जो है दबा लीजिएगा। इससे क्या होगा, बिहार के संविदा कर्मचारियों से जो भी अपडेट आएगा सबसे पहले आप सभी संविदा कर्मचारियों को देखने और सुनने को मिलेगा। तो लंबे समय से जो बिहार के संविदा कर्मचारियों को नियमितीकरण का इंतज़ार था, फाइनली वह पूरा होता हुआ नज़र दिखाई दे रहा है, क्योंकि आज दशहरा के उपलक्ष्य में माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है संविदा कर्मचारियों के नियमितीकरण को लेकर के और मानदेय वृद्धि को लेकर के। एक बार फिर से बिहार में चर्चा का विषय बन चुका है। सभी कर्मचारियों को इंतज़ार होने लगा है कि कब नियमितीकरण आदेश जारी होगा। अगर मुख्यमंत्री जी की बात देखी जाए तो मुख्यमंत्री जी का कहना है कि दिवाली से पहले बिहार में चार लाख संविदा कर्मचारियों को सरकारी कर्मी का दर्जा देने का कार्य बिहार सरकार करेगी। यानी अगर देखा जाए तो कल से ही बिहार के संविदा कर्मचारियों का नियमितीकरण प्रक्रिया शुरू होने वाली है। अब आप लोग कहेंगे कि बिहार में जो है कितनी जल्दी नियमितीकरण नहीं होने वाला है, होगा। आप लोगों का सारा डाटा जो है बिहार सरकार के पास पहुंच चुका है। बस मुख्यमंत्री जी जैसे ही आदेश जारी करते हैं आप लोगों का नियमितीकरण प्रक्रिया शुरू हो जाएगा। सारा का सारा डाटा उनके पास पहुंच चुका है, बस उनको आदेश देना है। जब आदेश जारी कर देते हैं तब से आप लोग जो है समझो सरकारी कर्मचारी का दर्जा पा जाएंगे। टोटल चार लाख संविदा कर्मचारियों को बिहार सरकार परमानेंट करने जा रही है, जो कि पैंतालीस विभाग से लिया गया है। अब पैंतालीस विभाग का नाम लेना मुश्किल है दोस्तों, चूँकि वीडियो बहुत लॉन्ग हो जाएगा, तो इसलिए मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ बिहार सरकार की तरफ से जो प्रयास किया जा रहा है दिवाली तक जो है चार लाख संविदा कर्मचारियों का नियमितीकरण प्रक्रिया पूर्ण रूप से शुरू हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ मेरा वीडियो आप सभी कर्मचारियों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार।